Welcome back to the channel दोस्तों। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ अपडेट ऑफ लाइन फोर यानी कि वडाला से कसारा वडावली इन ठाणे। ये जो लाइन है इसका मैंने एक पार्ट जो है कुछ टाइम पहले किया था और इसका जो सेकंड पार्ट है वो मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ फ्रॉम Ghatkopar to Majiwada. तो अभी हम हैं Ghatkopar के आर सिटी मॉल के पास में। तो ये आप देख रहे हैं यहाँ पे है आर सिटी मॉल का metro station. Line four metro station जो है ये है 32.3 किलोमीटर का elevated corridor Wadala to Kasara Vadavali in Thane. इसका जो एस्टिमेटेड कॉस्ट है वो है fourteen hundred five forty nine crore rupees. इसे बनाने वाली अथॉरिटी जो है वो है M M R D A, जो कि इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है डेवलपिंग फॉर दिस लाइन। ये लाइन जो है 32.3 किलोमीटर की ये पास होगी eastern express highway, L B S road और ये कवर करेगी Ghatkopar, भांडुप, मुलुंड और तीन हाथ नाका इन ठाणे। मेट्रो लाइन फोर में कुल मिला के 32 स्टेशंस होंगे। जनवरी 2018 में स्टेट गवर्नमेंट ने इसे जो है अप्रूव्ड कर दिया गया था। साथ में एक्सटेंशन के जो कि एक और लाइन है वो है line four A metro line from Kasara Vadavali to Gaimukh, जिसकी कुल लंबाई है 2.7 kilometre extension from Kasara Vadavali to Gaimukh, जिसमें कि होंगे दो स्टेशन। और उस लाइन फोर ए की जो कॉस्ट है वो है साढ़े नौ सौ करोड़ रुपीस। उसका भी वीडियो मेरे चैनल पे अवेलेबल है और इस वीडियो के बाद में मैं आप लोगों को उस स्ट्रेच का भी वीडियो जो है वो कुछ ही दिनों में उपलब्ध करवा दूंगा अपने चैनल पे। तो बात करते हैं इस लाइन की जो कि आज हम देख रहे हैं कि यहाँ पे कितना प्रोग्रेस हुआ है। तो आप लोग देखेंगे फ्रॉम Ghatkopar से लेकर तीन हाथ नाका जो कि हम पूरा गुजरेंगे एल बी एस मार्ग पे, और उसके बाद में ये लाइन जो है ये आ जाती है लाइन ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पे टूवर्ड्स ठाणे के माजीवाड़ा की तरफ, और वहाँ से ये घोड़बंदर रोड पे बढ़ जाती है आगे टूवर्ड्स गायमुख के लिए। तो वो लाइन जो है वो है लाइन फोर ए, जिसमें कि टू स्टेशन आएंगे आगे जाके, ठीक है। तो उसका जो वीडियो होगा वो मैं आप लोगों के साथ में आगे शेयर करूँगा, क्योंकि वीडियो का जो लेंथ है वो काफ़ी बड़ा हो जाता है। इसके लिए इसे जो है मैं लाइन को पार्ट में कर रहा हूँ। एक पार्ट मैंने इसका पहले किया था और ये दूसरा पार्ट है, फिर एक थर्ड पार्ट में मैं आप लोगों को गायमुख तक का वीडियो बना के दिखाऊंगा फ्रॉम माजीवाड़ा।
तो इसका जो कंस्ट्रक्शन का अवार्ड जो किया गया था इंजीनियरिंग प्रोक्योरमेंट और कंस्ट्रक्शन मॉडल पे 2018 में, ये एक जॉइंट वेंचर था बिटवीन रिलायंस इंफ्रास्ट्रक्चर और एक इटालियन फर्म होती है, उसे अवार्ड किया गया था तीन packages between Kasara Wadavali and Wadala, जो कि कॉस्ट था 1584 crore rupees. The contract for other two packages जो है वो अवार्ड किया गया था joint venture between Tata projects limited और China harbour engineering company. सितंबर 2019 में एमएमआरडीए ने 342 करोड़ का जे कुमार इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट को भी इसमें वायाडक्ट और टू मेट्रो लाइन 4A के एक्सटेंशन स्टेशन बनाने का कॉन्ट्रैक्ट दे दिया था। महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने एक लोन जो है वो एग्रीमेंट साइन किया है कुछ ही दिन पहले जर्मन डेवलपमेंट बैंक के साथ में। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि इसका प्रोग्रेस अगर आप लोग आप लोगों के ध्यान में होगा तो इसका जो प्रोजेक्ट था वो कुछ टाइम के लिए बीच में रुका हुआ था और वो काम इसीलिए रुका हुआ था क्योंकि इन लाइन के लिए जो फंड का क्रंच था वो फंडिंग प्रॉपरली हो नहीं रही थी। तो इसी के लिए महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट जो है उन्होंने जर्मन डेवलपमेंट बैंक से फंडिंग के लिए एप्लीकेशन दी थी और वो जो है उन्होंने मान ली है और उन्होंने जो है इस प्रोजेक्ट को फाइनेंस करने का प्लान किया है और 565 यूरो जो है वो इस लाइन के लिए मेट्रो लाइन फोर और मेट्रो लाइन 4A में नवंबर में इसे दे दिया है। लाइन फोर की कंप्लीशन की अगर हम बात करें तो अप्रैल 2023 में ग्रीन लाइन फोर प्रोजेक्ट जो है उसका स्टेटस 49 परसेंट था, यानी कि अभी अप्रैल हो चुका है 2024 का, तो लगभग 60 परसेंट काम जो है इस लाइन का हो चुका है। और दिसंबर 2025 में इसका एस्टिमेटेड कंप्लीशन डेट है ऑफ मेट्रो लाइन फोर का। तो देखते हैं कि 2025 में दिसंबर तक ये काम पूरा होता है या नहीं, और जैसे भी होगा मैं इसकी जो है अपडेट्स आप लोगों के लिए लेके आता रहूँगा। और मैं बता दूँ आप लोगों को कि मेट्रो लाइन फोर का जो रियल एस्टेट के लिए इम्पैक्ट होने वाला है वो बहुत ही अच्छा होने वाला है, क्योंकि फास्ट कनेक्टिविटी मिल जाएगी मेट्रो के आने से। तो जो इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए इस एरिए में इन्वेस्ट करना बहुत ही प्रॉफिटेबल होने वाला है आने वाले दिनों में, क्योंकि एलबीएस रोड जो है ये बहुत ही कंजेस्टेड माना जाता था। तो इसमें मेट्रो चलने से क्या होगा कि यहाँ का जो रियल एस्टेट है उसका प्राइस जो है वो हाइक हो जाएगा और प्लस मुंबई में मुलुंड गोरेगांव का जो एक लिंक रोड बन रहा है वो भी कुछ सालों में बन के तैयार हो जाएगा। तो इस स्ट्रेच जो है एलबीएस का वहाँ पे अभी की तारीख में इन्वेस्ट करना बहुत ही फ़ायदेमंद हो सकता है। अगर मैं कनेक्टिविटी की बात करूँ तो इस लाइन को जो है वो सेंट्रल रेलवे की लाइंस जो है जितनी भी इस लाइन के बीच में आने वाली है, उससे जो है इसका बहुत ही क्लोज़ प्रॉक्सिमिटी होने वाली है। तो आने वाले दिनों में जो लोकल यूज़ करते हैं उन लोगों के लिए भी जो है इस मेट्रो लाइन को यूज़ करने में बहुत ही आसानी होगी। तो कनेक्टिविटी की बात कर ही रहे हैं तो मैं आप लोगों को इसका जो इंटरचेंज है वो भी बताते चलता हूँ। मेट्रो लाइन टू बी जो कि है D N Nagar to Mandale, metro line five जो कि होने वाला है Thane to Kalyan, metro line six जो कि होने वाला है स्वामी नगर, स्वामी समर्थ नगर टू विक्रोली, इस तीनों लाइन से इसे इंटरचेंज दिया जाने वाला है। और सेंट्रल रेलवे से भी इसे इंटरचेंज मिलेगा और प्लस मोनोरेल और जो है ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे से भी ये इसकी बहुत क्लोज प्रॉक्सिमिटी है। तो जब ये लाइन बन जाएगी तो आप लोगों को यहाँ पे जो है इसकी कनेक्टिविटी और इस जो मैंने आप लोगों को बताया है इंटरचेंज और सेंट्रल रेलवे और ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे से इसकी जो है वो क्लोज प्रॉक्सिमिटी होने वाली है। और एक करेक्शन करना चाहता हूँ, जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले बताया है कि इसमें जो है बत्तीस स्टेशन होने वाले हैं कुल मिला के, तो बत्तीस स्टेशन नहीं होने वाले हैं, इसमें होने वाले हैं कुल मिला के तीस station till Wadala to Kasara Wadavali, यानी कि भक्ति पार्क मेट्रो स्टेशन से स्टार्ट होगा ये वडाला में और ये आके ठाणे के कसारा वडावली में आके ये ख़त्म हो जाएगा। और ये लाइन जो है ये फुल्ली एलिवेटेड रहने वाली है। और प्रेजेंट इसकी प्रोग्रेस की अगर बात करें तो इसका जो पाइलिंग का काम है वो 89 परसेंट कंप्लीट हो चुका है। पाइल कैप का जो काम है वो 74 परसेंट तक कंप्लीट हो चुका है और पियर वायाडक्ट प्लस स्टेशन जो है उसका 64 परसेंट काम कंप्लीट हो चुका है। और एंटी क्रैश बैरियर जो कि है उसका 56 परसेंट काम कंप्लीट हो चुका है। रोड रिस्टोरेशन का काम जो है वो 30 परसेंट कंप्लीट हो चुका है। Pier cap casting, pier cap erection, stitch concrete, इसका लगभग लगभग 70 टू 65 परसेंट का काम हो चुका है। और जो यू गर्डर कास्टिंग थे उसका भी वायाडक्ट और U girder erection for viaduct जो है उसका भी 70 से 60 परसेंट का काम जो है वो कंप्लीट हो चुका है। और बता दूं कि डेक स्लैब जो है लगता है गर्डर के ऊपर में, उसका काम भी जो है वो लगभग 25 परसेंट तक कंप्लीट हो चुका है। तो आई होप कि आप लोगों को जो है ये वीडियो पसंद आ रहा होगा। हम जो है वो पूरा एल बी एस मार्ग जो है वो Ghatkopar से लेकर तीन हाथ नाका तक पहुंचेंगे, तो आप देखेंगे कि इसमें कितना काम यहाँ पे हुआ है। आप लोगों को जो है वो काम भी इस वीडियो के माध्यम से दिखेगा कि कितना काम हो चुका है।
तो अभी वापस से आते हैं कंस्ट्रक्शन की बात पे कि concourse level pier arm casting जो है उसका 57 परसेंट काम इसमें कंप्लीट हो चुका है। स्टेशंस का भी जो है उसमें एल गर्डर, टी गर्डर और टी गर्डर इरेक्शन कास्टिंग, इसका भी काम जो है वो लगभग 30 से लेकर 40 परसेंट तक काम इसमें हो चुका है। और platform level RCC beam casting का जो काम है वो भी 30 परसेंट तक इसमें कंप्लीट हो चुका है। तो अभी जो आप देख रहे हैं राइट हैंड साइड पे यही पूरा जो कंस्ट्रक्शन लाइन है ये गुजर रही है एलबीएस मार्ग पे, और ये है मुलुंड का हेडगेवार चौक। और राइट हैंड साइड पे जो है यहाँ पे ही बन रहा है गोरेगांव मुलुंड लिंक रोड, जिसका वीडियो भी मेरे चैनल पे मौजूद है। उसका लेटेस्ट वीडियो मैं अभी कुछ ही दिनों में बनाने वाला हूँ। तो इस वीडियो के बाद में मेरी कोशिश है कि मैं आप लोगों के लिए गोरेगांव मुलुंड लिंक रोड का वीडियो लेकर आऊँ, तो वो वीडियो भी कुछ ही दिन में आने वाला है, तो उसका भी आप लोग इंतज़ार करें। तो अभी हम पहुँच चुके हैं ऑलमोस्ट मुलुंड के पास में। तो ये लाइन पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है पियर्स का जो है वो इरेक्शन और पियर का जो कैप है वो भी यहाँ पे कंप्लीट कर दिया गया है। और यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे तो मुलुंड का फायर स्टेशन आएगा, और फायर स्टेशन से लेके कसारवडावली यानी कि थाने में जो है वहाँ तक की लाइन स्टार्ट करने का जो काम है वो लगभग बहुत ही स्पीड से चल रहा है। पहले फेज़ में इसे स्टार्ट करने का कोशिश की जा रही है। तो आने वाले दिनों में जैसे जैसे मुलुंड से लेकर कसारवडावली तक के जो पाँच छः स्टेशन है इसको स्टार्ट करने का जो पहले फेज़ में प्लानिंग की गई है एम एम आर डी ए द्वारा, उसकी जैसे जैसे अपडेट्स मेरे पास में आती रहेगी मैं आप लोगों के साथ में शेयर करता रहूँगा। जैसे कि आप मुलुंड के जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी के बाद से जो अभी देखने वाले हैं, ये है लेफ़्ट हैंड साइड में जॉनसन एंड जॉनसन कंपनी, और ये जो देख रहे हैं आप ये है मुलुंड का फायर ब्रिगेड का स्टेशन। तो यहाँ से जो मेट्रो स्टेशन है और यहाँ से जो आप काम देख रहे हैं ऊपर और नीचे में भी आप देख रहे हैं कि इसे जो है पेंट भी कर दिया गया है। कुछ कुछ हिस्सों में जो है इसे पेंट का काम चल रहा है। तो यहाँ से लेकर आप जो माजीवाड़ा तक देखेंगे उसमें स्टेशन का काम, गर्डर्स का काम और पियर्स का काम, पियर कैप का काम और इस लाइन पे जो है वो पूरा सिविल कंस्ट्रक्शन का काम कंप्लीट हो चुका है। इसमें जो है अब आने वाले दिनों में इलेक्ट्रिफिकेशन का काम होगा और स्टेशंस को जो है वो प्रॉपर तरीके से बनाने का काम इसमें चल रहा है। तो आने वाले इस साल के अंत तक हो सकता है कि फर्स्ट फेज़ में आपको इन पाँच छः स्टेशंस पे मेट्रो लाइन चलते हुए नज़र आ सकती है। और अगर जैसे जैसे इसकी रिपोर्ट आती होगी मैं आप लोगों के साथ में अपडेट करता रहूँगा। तो आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो आप लोग चैनल को जो है वो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें ताकि हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा रीच मिल सके। तो इतनी गर्मी में मैं अगर वीडियो आप लोगों के लिए बना रहा हूँ तो मेरे वीडियो को रीच मिलेगी तो मुझे मज़ा भी आएगा वीडियो आप लोगों के लिए बनाने के लिए। तो आई होप कि आप लोग समझेंगे और हमारे वीडियो को जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे। तो ये है एलबीएस मार्ग के ऊपर में मुलुंड का चेक नाका, यानी कि टोल बूथ। अब हम इसे क्रॉस करके आगे बढ़ जाएंगे टूवर्ड्स ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे, यानी कि तीन हाथ नाका के फ्लाईओवर के जंक्शन के पास में। और ये लाइन जो है वहाँ से ये लाइन लेफ़्ट में मुड़ जाएगी टूवर्ड्स घोड़बंदर, यानी कि माजीवाड़ा कसारा वडावली की तरफ। तो हम जो है इस प्रोजेक्ट को माजीवाड़ा पे ख़त्म करेंगे। तो वहाँ तक आप लोगों को इसका जो वीडियो है ये पूरा देखने मिलेगा। और यहाँ पे जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि यहाँ पे जो है सिविल का काम जो है पूरा तरीके से यहाँ पे अच्छे तरीके से 70 टू 80 परसेंट कंप्लीट हो चुका है। और अंदर का जो स्टेशंस को बनाने का काम जो है वो अब ज़ोरों पे है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट को जो है वो फंडिंग मिल चुकी है। तो ये देख सकते हैं आप, हम पहुंच चुके हैं तीन हाथ नाका के जंक्शन पे और यहाँ से ये लाइन जो है ये मुड़ जाती है लेफ़्ट में on to eastern express highway. और ईस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पे ही रहते हुए ये आगे बढ़ती है टुवर्ड्स माजीवाड़ा की तरफ और माजीवाड़ा से ये लाइन बढ़ जाएगी आगे टुवर्ड्स घोड़बंदर के लिए। और वाइस वर्सा वहीं से जो कसारा वडावली है वहाँ से जो है और एक लाइन स्टार्ट होगी जो कि जाएगी ठाणे टू कल्याण, यानी कि ठाणे टू भिवंडी, भिवंडी टू कल्याण। और जो है लाइन कसारा डावली से आगे जाएगी टुवर्ड्स गायमुख और गायमुख से जो एक लाइन है वो जाएगी टुवर्ड्स मीरा रोड के शिवाजी चौक तक। तो इस लाइन में कुल मिला के जो है लाइन 4A और लाइन 4 जिसे कि हमने आज देखा है, और इसमें जो है लाइन जुड़ने वाली है एक और जो कि लाइन होगी वडाला से लेकर टुवर्ड्स सीएसटी के लिए। तो आप समझ सकते हैं कि इसमें जो है लाइन कितनी जुड़ने वाली है। तो इसमें जो है टोटल किलोमीटर्स ऑलमोस्ट इस लाइन में पाँच होंगी और इसमें होंगी साठ किलोमीटर लगभग के आसपास। तो जैसे जैसे इसमें कुछ चेंजेस होती रहेंगी या अपडेट्स आती रहेंगी तो वो मैं आप लोगों के साथ में शेयर करता रहूँगा। तो ये आप देख रहे हैं ऊपर से हम गुजर रहे हैं कोरम मॉल के फ्लाईओवर से। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्टेशन का जो काम है वो चल रहा है और यहाँ पे जो है पियर का, पियर कैप का, स्लैब का, डेक का जो काम है वो कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे इसे पेंट भी कर दिया गया है। और आगे आएगा इसके बाद में एक और लेफ़्ट साइड में मेट्रो स्टेशन, जिसका कि काम वो भी सिविल का जो है वो ज़ोरों पे चल रहा है। जैसे कि आप देख सकते हैं आपके लेफ्ट हैंड साइड पे ये है स्टेशन, यहाँ पे जो है इसका सिविल का काम चल रहा है और इसका जो है कॉन्ट्रैक्ट भी जो है वो निकल चुका है और अवार्ड कर दिया गया है, जिसकी जानकारी मैं आपको आने वाले दिनों में अपडेट करता रहूँगा। अभी हम जो है गुजर रहे हैं, हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे है विवियाना मॉल, जुपिटर हॉस्पिटल। तो ये लाइन जो है ये वहीं से गुजरती है। तो ये लाइन जो है ये बहुत ही अच्छी कनेक्टिविटी देने वाली है फ्रॉम साउथ मुंबई के वडाला से नॉर्थ में थाने के पास, यानी कि कसारा वडावली, माजीवाड़ा, घोड़बंदर और टुवर्ड्स भिवंडी कल्याण के लिए भी। तो ये है माजीवाड़ा का एंड। तो यहाँ पे हम वीडियो को ख़त्म करते हैं। आई होप कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी मैं मिलूँगा आप लोगों को अगले वीडियो में। तब तक खुश रहें, आबाद रहें और जो चाहे वो करते रहें।